हेलो दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हमारे पास ये देख लीजिए आपको दो फ़ोन दिख रहे होंगे। दोस्तों दोनों अलग अलग फ़ोन है, ये देख लीजिए। एक का मॉडल है टेक्नो पावर टू एयर और एक का मॉडल है टेक्नो सिक्स एयर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग टेक्नो पावर टू में टेक्नो सिक्स का motherboard डालने वाले हैं और टेक्नो सिक्स का motherboard पावर टू में डालने वाले हैं। और साथ ही दोस्तों हम डिस्प्ले भी चेंज करने वाले हैं। क्या दोनों फ़ोन में एक ही डिस्प्ले लगती है, मैं आपको दिखाऊंगा आप दोनों फ़ोन में कैसे एक ही डिस्प्ले लगा सकते हैं और बैटरी लगा सकते हैं और motherboard लगा सकते हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है दोस्तों, वीडियो में पूरा एंड तक बने रहना। अगर आपको टेक्नो सिक्स की एयर सिक्स की डिस्प्ले नहीं मिल रही या फिर motherboard नहीं मिल रहा तो आप दोस्तों कैसे आप पावर टू का motherboard उसमें लगा सकते हैं, सारा कुछ इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो वीडियो में पूरा एंड तक बनना है दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। ये देख लीजिए दोस्तों, हमने एक फ़ोन में सेम डिस्प्ले लगा लिया और वही डिस्प्ले हम सेम डिस्प्ले दूसरे फ़ोन में लगाने वाले हैं। आप देख सकते हैं, पहले से ऑन होने देते हैं। दोस्तों एक यही फ़ोन नहीं है, कोई और फ़ोन है, कोई और प्रॉब्लम है तो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और आपको जानना हो दोस्तों कौन सा motherboard किस फ़ोन में लगता है, कौन सी डिस्प्ले किस फ़ोन में लग सकती है। जो एक डिस्प्ले दोस्त, दोस्तों एक फोल्डर होता है वो काफ़ी फ़ोनों में लग जाता है। तो ये देख लीजिए, तो ये हमने दोस्तों निकाल दिया है इससे motherboard से। अब हम इसको लगाएंगे। जो अभी हमने लगाया था दोस्तों वो टेक्नो टू पावर में लगा रखा था ये मदर डिस्प्ले। अब हम सिक्स एयर में लगाएंगे। ये देख लीजिए, Tecno Spark six air. तो दोनों फ़ोन में आप सेम डिस्प्ले लगा सकते हैं, देख लीजिए दोस्तों। और आपको भी आपको भी जानना है आप कौन सी डिस्प्ले किस फ़ोन में लगा सकते हैं, यूनिवर्सल डिस्प्ले क्या होती है, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर लीजिए, मैं आपका रिप्लाई करूंगा, कोशिश करूंगा आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो। काफ़ी बार क्या होता है दोस्तों, हमें डिस्प्ले नहीं मिलती या फोल्डर नहीं मिलती। टेक्नो का तो आसानी से थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है मिलने में। तो आप किसकी डिस्प्ले किस फ़ोन में लगा सकते हैं आप पूछ सकते हैं हमसे। तो ये देख लीजिए दोस्तों, हमने पावर टू में लगा दी, यही सेम डिस्प्ले अभी हमने सिक्स ईयर में लगाई थी। तो ये देख सकते हैं आप, ये प्रॉपर वर्क कर रहा है और उसमें भी प्रॉपर वर्क कर रहा था, आप दे, देखा होगा। तो ये देख लीजिए, तो दोस्तों ये हंड्रेड परसेंट वर्क कर रहा है Tecno 6 एयर में और, और पावर टू में आप सेम फोल्डर लगा सकते हैं, ये देख सकते हैं। और अब हम इसका डिस्प्ले motherboard change करेंगे। तो ये देख लीजिए हमने motherboard निकाल दिया है। दोस्तों सिर्फ मेरे को एक ही चीज़ का फ़र्क लग रहा है, इसमें एक कैमरा एक्स्ट्रा है लेकिन उसकी जगह दी हुई है दोस्तों। जो टेक्नो पावर टू है, पावर टू है उसमें दोस्तों एक कैमरा एक्स्ट्रा है और जो 6 एयर है उसमें एक कैमरा कम है, लेकिन उसकी जगह दे रखी हुई है। तो आप देख सकते हैं ये अभी इसके नट खोल रहे हैं और इसका motherboard मैं आपको फिट करके दिखाता हूँ। दोस्तों एक यही फ़ोन नहीं है, कोई और फ़ोन है, कोई और प्रॉब्लम है तो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और आप हमें INSTAGRAM में भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों एक बात और, आप लोग मेरी videos आ, कुछ videos देखते हो और कुछ नहीं देखते हो तो आपको काफ़ी कंफ्यूज रहता है दोस्तों motherboard से रिलेटेड। तो आपको करना क्या, आपको टाइम टू टाइम वीडियो देखनी है ताकि आप लेटेस्ट अपडेट के लिए आपको अपडेट मिलता रहे। तो ये देख लीजिए हमने motherboard निकाल दिया है उसका, ये पावर टू का 6 एयर में डाल दिया और 6 एयर का हम पावर टू में डालने वाले हैं, ये देख लीजिए। तो ये देख लीजिए दोस्तों प्रॉपर फिटिंग है, सेम बैटरी है, छः हज़ार एम एच की इसकी बैटरी भी है और छः हज़ार एम एच इसकी बैटरी भी है, तो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इसमें कोई डाउट नहीं है, आप टेक्नो पावर टू का motherboard Tecno 6 एयर में डाल सकते हैं और 6 एयर का motherboard आप टेक्नो पावर टू में डाल सकते हैं, बैटरी भी डाल सकते हैं और स्क्रीन तो आपको मैंने डाल के दिखा दी है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। हाँ दोस्तों, अगर आपके कोई सवाल है या कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करना। धन्यवाद।